दोस्तों, आज मैं संविदा से रिलेटेड बहुत सारी जानकारी आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ, तो बने रहिए आप मेरे साथ साथ। क्या क्या अपडेट्स हैं सारे आपको आज इस वीडियो में मिल जाएंगे। इस वीडियो के अलावा आपको और कहीं भटकने की जरूरत नहीं पड़ेगी। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, एक नोटिफिकेशन जो कि स्कूल शिक्षा विभाग मंत्रालय द्वारा जारी हुआ है, इसमें एक ऐप के बारे में बताया गया है। जो ऐप, इस ऐप का नाम है शिक्षा मित्र ऐप। इसमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन होगी जो वहाँ के स्टूडेंट और टीचर होंगे जिस स्कूल के, उन लोगों के लिए बहुत सारी इन्फॉर्मेशन इसमें ऐड होंगी। इसके द्वारा ही ऑनलाइन अटेंडेंस होगी, इसी के द्वारा किस कहाँ पर कौन सा स्कूल है ये जानकारी मिल पाएगी कि कौन सा स्कूल कहाँ तक है, एट्थ तक है, टेंथ तक है, ट्वेल्थ तक है, कहाँ तक है, कौन कौन से सब्जेक्ट हैं उस स्कूल में, आप वहाँ पर देख पाओगे। उसके अलावा इस ऐप का उपयोग जो वहाँ के टीचर रहेंगे उनके लिए अहम है। कोई भी नया अपडेट आता है राज्य द्वारा, संकुल द्वारा या कि जिला द्वारा कोई भी, तो वो उन लोगों को तक इस ऐप के द्वारा पहुंच जाएगा। इसके साथ ही साथ जो ऐप है वह नेट द्वारा चालू होगी। यह पहले भी किया जा रहा था लेकिन तब नेट की थोड़ी दिक्कत थी। अब लेकिन उन्होंने इसको ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों से जोड़ रहे हैं और इसके बारे में जैसे भी और नई अपडेट आएगी तो मैं आपको बता बता दूंगा। लेकिन इसी के साथ साथ एक सबसे मेन मेन खबर जो आप लोगों के लिए बहुत मायने रखती है, हमारे शिक्षा मंत्री विजय शाह ने एक रैली को संबोधित करते हुए एक अनाउंस किया है जो कि बहुत ही ऑफिशियल अनाउंस है। उनकी बात को नजरअंदाज बिल्कुल नहीं किया जा सकता है। उन्होंने कहा है कि चालीस हजार भर्ती हैं वह पेंडिंग पर हैं, लेकिन उनकी भर्ती जल्द ही अगले ही माह यानी कि अप्रैल में स्टार्ट होने वाली है। अप्रैल से स्टार्ट कर दी जाएगी, यानी कि मार्च के एंड तक जो परीक्षाएं हैं उनके नोट, नोटिफिकेशन आ जाएगा और फॉर्म उसके डलना स्टार्ट हो जाएंगे। और उन्होंने बहुत कुछ बताया इस इसी सभा में। उन्होंने अतिथियों के रिले अतिथियों के बारे में जब उनसे प्रश्न पूछा गया तो उन्होंने इसके बारे में भी बहुत सारी जानकारी दी। उन्होंने 25 परसेंट आरक्षण अतिथियों के लिए बताया, यानी कि दस हज़ार सीट अतिथियों के लिए आरक्षित कर दी गई हैं। यह सवाल शिवराज सिंह चौहान द्वारा भी, शिवराज सिंह चौहान जी को भी पूछा गया था, तो उन्होंने भी इसके बारे में बहुत बार लोगों को सांत्वना दी है। उन्होंने बहुत बार बोला है कि वैकेंसी निकलेगी। इस बार नवंबर में चुनाव आने वाले हैं और चुनाव से पहले पहले वैकेंसी निकलना अनिवार्य है, यानी कि वैकेंसी जरूर निकल जाएंगी। और यदि आपकी तैयारी नहीं है तो आपको बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। इस बार बहुत ज़्यादा कंपटीशन रहेगा, लगभग पंद्रह लाख के आसपास फॉर्म डलने वाले हैं। शायद ये हमारे एमपी का सबसे बड़ा एग्जाम हो जाएगा। अभी तक इतने एग्जाम हुए हैं उनमें सबसे हाईएस्ट लेवल पर ये एग्जाम पहुंचेगा। इसमें सबसे पहले संविदा वन वर्ग वन वर्ग सेकेंड वर्ग की, उसके बाद एंड सबसे लास्ट में होगी थर्ड की, जो वर्ग तीन है उसकी सबसे लास्ट में होगी। और अतिथियों के लिए कुछ बहुत खास संशोधन भी किए गए हैं इसमें। उनके लिए आरक्षण है, उनके लिए जो दस हज़ार सीटें हैं उनमें सिर्फ उन्हीं का कंपटीशन रहेगा। और अतिथियों की जो भर्ती है वह अब नहीं होगी। अतिथियों की ये बस अतिथियों की ये बस लास्ट भर्ती है, लेकिन इस बार भर्ती हो रही है, आपको सुनने में आ रहा होगा, तो यह भर्ती सिर्फ कुछ माह के लिए, क्योंकि ये कैसे भी संभव नहीं है कि वैकेंसी निकले और उसके तुरंत बाद एग्जाम हो और भर्ती हो जाए, तो इसमें टाइम लगेगा सारी प्रोसेस में। तब तक स्कूल खाली ना रहे, इसके लिए अतिथियों को रखा जाएगा। अतिथियों को उनके मार्क्स दिए जाएंगे, किस किस आधार पर दिए जाएंगे मैं आपको बताता हूँ। यदि अतिथियों ने सौ दिन या एक वर्ष स्कूल में पढ़ा लिया है, अतिथि पढ़ा रहे हैं, तो उनको पाँच नंबर मिलेंगे। और वहीं दो सौ से दो, दो सौ या दो वर्ष पढ़ाया है तो उसके लिए उन्हें दस मार्क्स। और इससे ज़्यादा चाहे फिर वो दस साल का हो, चाहे पाँच साल का हो, चाहे तीन साल का, चार साल का, जितना भी हो, उसको पंद्रह मार्क्स मिल दिए जाएंगे। कई बार शिवराज सिंह चौहान से इन विषयों पर सवाल पूछा, पूछा गया है। उन्होंने कई बार इसको लेकर सीधे सीधे बताया कि वैकेंसी निकलनी है, लेकिन उन्होंने एग्जैक्ट बिल्कुल ये शब्द नहीं लिए हैं कि कब निकलना है। लेकिन हमारे जो शिक्षा मंत्री हैं विजय शाह, उन्होंने इसके लिए बिल्कुल सीधे सीधे बता दिया कि ये वैकेंसी बहुत ही जल्द अगले ही माह में स्टार्ट होने वाली है। और इसी के साथ साथ एक न्यूज़ सुनने में आ रही थी, एस सी एस टी के लिए डी एड बी एड अनिवार्य नहीं होगा और जनरल के लिए ये अनिवार्य होगा, शायद ओबीसी के लिए भी और जनरल के लिए, दोनों के लिए डी एड बी एड अनिवार्य होगा। तो इस विषय में मैं आप सभी पूरी तरीके से कुछ नहीं कह सकता हूँ कि क्या होगा क्या नहीं होगा। ये तो नोटिफिकेशन आने के बाद ही बिल्कुल एक्यूरेट एग्जैक्ट जानकारी आपको मिल पाएगी, क्योंकि इस, इस तरह की जानकारी बहुत पहले से और बहुत सारी आ रही हैं, तो इसके बारे में मैं कुछ नहीं बता सकता आपको। और महिलाओं का आरक्षण कितना रहेगा, थर्टी थ्री परसेंट या फिफ्टी परसेंट, वो नोटिफिकेशन के लिए बाद ही मैं बता पाऊंगा। वैसे फिफ्टी परसेंट के आसपास है इसमें। और इसी के साथ साथ जो वर्ग दो है, उसमें वर्ग दो में नौ, नवीं और दसवीं क्लास को अगर हटा देते हैं, क्योंकि ये हटाने की सुनी जा रही है, ये एक जानकारी मेरे पास तक आ रही है जिसमें कहा जा रहा है कि जो नौ कक्षा नौ और दस है उसको वर्ग एक के तहत रख दिया जाएगा। तो वर्ग दो में सिर्फ सिक्स, सेवन और एट तीन कक्षाएं रह जाएंगी और एक से पाँच तक वर्ग तीन में रह जाएंगी। तो वर्ग दो के लिए भी बहुत कंपटीशन होगा। वहीं वर्ग तीन के लिए बहुत ही ज़बरदस्त कंपटीशन है, क्योंकि वर्ग तीन के लिए बहुत सारे बच्चे हैं जो कि बहुत दिनों से और बहुत ज़्यादा तैयारी में लगे हुए हैं। वर्ग तीन की सबसे कम वैकेंसी है और वर्ग दो की है, उसके बाद तो वर्ग, वर्ग एक और वर्ग दो की है। वर्ग दो की शायद सबसे ज़्यादा निकल रही है इस बार। आ, कितनी वैकेंसी है और क्या है वो मैं आपको अभी क्लियर नहीं बता सकता। आ, हर कुछ बताने से अच्छा है कि मैं आपको जो नोटिफिकेशन आए उस टाइम पे जानकारी दूं। तो और इसके अलावा अब जो संविदा की तैयारी आपने अगर स्टार्ट नहीं किया तो वो बहुत जल्दी स्टार्ट कर, कर ही दीजिए। मैंने कुछ इन्वायरमेंट की वीडियोस और बहुत सारी वीडियो अपलोड करने वाला हूं मैं, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि वो सारी इन्फॉर्मेशन, सारी वीडियोस आप तक पहुंच सकें और आपको अब जितने भी अपडेट्स आएंगे संविदा से रिलेटेड या व्यापम से रिलेटेड वह सारे आपको मिल जाएं। आप बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें ताकि जो अपडेट्स हैं वो आपको जल्द से जल्द मिल सके और आप जल्द से जल्द उन वीडियोस को।